Hello guys, welcome in TechMalasi. और आज के इस वीडियो का एजेंडा थोड़ा सा डिफरेंट है। आ, मैं एक न्यू प्लेलिस्ट लेके आ रहा हूँ अपने चैनल के अंदर जिसका नाम होगा Coding Challenge या programming challenge. वो आपको पता ही चल जाएगा, कुछ नाम सोच रहा हूँ, जो भी बेटर होगा मैं दूंगा। और इसमें अभी मैं कोई ट्यूटोरियल के ऊपर बात नहीं करूँगा, ना ही किसी प्रोजेक्ट के ऊपर बात होगी। लेकिन जो मुझे लगता है कि कभी-कभी हम बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बनाते हैं या छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स पर काम करते हैं, लेकिन इस Coding Challenge से आपको जो हेल्प मिलेगी वो ये मिलेगी कि डिफरेंट लैंग्वेजेस में छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को स्टार्ट करते हुए, और उसमें बहुत लॉजिक्स, थोड़ा सा आपको अपना माइंड लगाना पड़ेगा, उन प्रॉब्लम्स को यहाँ पर लेंगे। और ये कुछ बड़े प्लेटफॉर्म से ये क्वेश्चन डिराइव होंगे, जैसे आपने सुना होगा कोड वार्स, लीट कोड, ये मैं अपनी वेबसाइट पर लेके आऊँगा और उसको इस वीडियो के अंदर डिफरेंट वे से, डिफरेंट तरीके से हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो मेरा जो इस प्लेलिस्ट का एजेंडा है वो ये है सो that कि आप जो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती है कोडिंग के अंदर उसको कितने तरीके से आप कर सकते हो, राइट, परफॉर्मेंस टाइम वाइज, उनको सॉल्व करने का मेन एजेंडा इस वीडियो का रहेगा। तो फ़ायदा क्या मिलने वाला है, everyday a challenge problem statement, यानी कि हर दिन मेरी एक problem statement यहाँ पर होगी जिसको हम सॉल्व करेंगे। और एक चीज़ और, ये ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा कि अगर आपको लगता है कि आपके पास कोई प्रॉब्लम है, राइट, मैं प्रोजेक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, राइट, मैं कुछ एमवीसी आर्किटेक्चर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं one page one page code की बात कर रहा हूँ जिसमें कुछ मल्टीपल लाइन्स होंगी, छोटे से बड़े की तरफ, अगर आपके पास है and if you want to solve in my channel तो आप मुझे सेंड कर सकते हैं, मैं उसको इंट्रोड्यूस करूँगा अपने चैनल में, राइट, अपने तरीके से। एंड सब्सक्राइब, अगर आप ये चाहते हो कि ये प्लेलिस्ट आपको मिलते रहे तो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर लीजिए। लैंग्वेजेस जो इंक्लूड करने वाला हूँ मैं अपने इस, इसमें, इस पूरे चैलेंज के अंदर, वो सी, सी प्लस प्लस, ताकि कोई भी प्लेटफॉर्म के आप डेवलपर हो तो definitely you can take the advantage of this programming challenge. Python, JavaScript, TypeScript, Dart, Flutter, Django, P H P, Laravel framework and this one, and definitely I will include, ये तो हो गया, इंटरव्यूज क्वेश्चंस होते हैं उनको भी इंक्लूड करेंगे। ओके, तो मेरी इस वेबसाइट पर, जिसको मैं आप पहले भी बोलता रहता हूँ कि मैं यहाँ पर अपडेट करता रहता हूँ चीज़ों को, यहाँ पर होगी problem statement. और ये बात मैं पहले ही डिस्क्लेमर कर चुका हूँ कि आप में से बहुत सारे डेवलपर्स लीट कोड के बारे में जानते होंगे, कोड वार्स, ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है, तो वहाँ पर की प्रॉब्लम्स को अपने ही तरीके से हम मैं इस वेबसाइट पर सॉल्व करूँगा। तो बेटर तरीका क्या है कि आप यहाँ पर problem statement को देखो, राइट, और उसका सॉल्यूशंस पहले अपने आप सॉल्व करो, देन मेरे सॉल्यूशंस में जाना जो मैं यहाँ पर देख के चल रहा हूँ। ओके, तो जो problem statement है वो ये है, if we list all the natural numbers below ten, right, that are the multiples of three and five, we get three, five, six and nine. The sum of these multiples is twenty three. इसको मैं समझा देता हूँ क्वेश्चन का क्या मतलब है। मेरे पास एक नंबर है टेन, उससे बिलो की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैं ऑनलाइन भी कहीं ले लेता हूँ, यहीं ले लेता हूँ जाने का तरीका, ठीक है। मेरे पास एक नंबर है।
टेन। अब उससे तुम छोटा कर लो, स्मॉलर देन, इस टेन से छोटा, that are the multiples of three and five. तो इससे छोटे क्या होंगे? डेफिनेटली जीरो से लेके हम नाइन तक की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये एक चीज़ हो गया। Then we get three five six and nine, the sum of these multiples twenty three. तो आपको क्या करना है कि जीरो से लेके नाइन तक आपको मल्टीपल्स निकालनी है थ्री एंड फाइव के। ऐसे बड़ा कर देते हैं, मल्टीपल्स हमें निकालने हैं, दो नंबर है थ्री एंड फाइव, इसके मल्टीपल्स एंड फाइव मल्टीपल की बात हो रही है। तो मुझे बता सकते हो थ्री एंड फाइव के मल्टीपल्स कौन से होंगे? जीरो नहीं होगा, वन नहीं होगा, टू नहीं होगा, थ्री होगा, ठीक है, फोर नहीं होगा, लेकिन फाइव होगा, सिक्स होगा, देन सेवन नहीं होगा, एट नहीं होगा, नाइन होगा, और टेन से छोटा होना चाहिए। तो मेरे पास आ गए और थ्री सिक्स है आ गया, फोर फोर भी होना चाहिए, सॉरी नॉट फोर, सिक्स आ गया, seven eight nine and then this one, ठीक है। तो मल्टीपल का मतलब ये नंबर जो इस दो नंबर से टोटली डिवाइड हो जाए, यानी कि थ्री के टेबल में थ्री भी आता है और थ्री के टेबल में सिक्स भी आता है, फाइव के टेबल में फाइव भी आता है और फाइव के टेबल में और थ्री के टेबल में नाइन भी आता है और फाइव के टेबल में और कोई नहीं है, फाइव ही आएगा। ओके, तो मेरे पास ये चार नंबर आ गए। तो this is called the multiples, multiple of three and five. तो इन्होंने बोला three five six and nine है, देखो three five six and nine आ गया। The sum of these multiples in ten, इनको अगर तुम सम करोगे, अगर सम, तो वो ट्वेंटी थ्री होगा। अगेन रिपीट कर रहा हूँ, आपको इनपुट करना है टेन या इसकी जगह पर कोई भी एक नंबर हो सकता है, दैट इज द एन, इसको एन मान के चल सकते हैं। उससे छोटे जो नंबर होंगे डेफिनेटली नेचुरल नंबर्स, उनको आप थ्री एंड फाइव से डिवाइड करोगे तो उनके मल्टीपल्स निकल के आएंगे और उनका जो टोटल है वो ट्वेंटी थ्री के बराबर होना चाहिए, जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है। ये टोटल कुछ और भी हो सकता है according to, according to your input number, ठीक है। अब क्या बोलना, इन्होंने क्या बोला है कि ये तो एक इन्होंने प्रॉब्लम बताई, finish the solution so that it returns the sum of all the multiples three और फाइव। तो इन्होंने बोला है कि इस प्रॉब्लम का solution को हमें कंप्लीट करना है, मुझे एक ऐसा प्रोग्राम JS के अंदर बनाना है, याद रखना JS के अंदर बनाना है, जिसमें मैं टेन इनपुट करूंगा, उसके मल्टीपल्स आपको निकालने हैं और उनका टोटल आपको रिटर्न करवाना है twenty three. Finish the solution so that it return the sum of all the multiples of three and five, sum of sum of all the multiples, यानी कि three plus five plus six plus nine twenty three होता है, बिलो द नंबर और टेन से छोटा होना चाहिए। आई थिंक ये तो समझ में आ गया। अब इसमें एक कंडीशन और है कि बाई चांस अगर एन की वैल्यू जीरो है, यहाँ पर अगर आप जीरो क्या मतलब नेगेटिव है, माइनस वन या जीरो से या स्मॉलर देन जीरो है, या ये बोलूँगा बेटर रहेगा, तो आपको रिटर्न जीरो करवाना है, देन रिटर्न जीरो। और ऐसा भी हो सकता है, यहाँ पर एक चीज़ और ले लेते हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं कि अगर आपका जो इनपुट नंबर है वो हुआ फिफ्टी, इनपुट नंबर फिफ्टी, अब फिफ्टी से स्मॉलर देन, तो जीरो से लेके कहाँ तक जाओगे आप, फोर्टी नाइन।
ठीक है। अब इसमें थ्री और कॉमा के अगर मैं मल्टीपल्स निकालूँगा तो अगर फाइव का मल्टीपल्स फाइव भी है और फाइव का मल्टी फाइव का मल्टीपल फाइव भी है और फाइव थर्टी मल्टीपल है आपका फाइव का। लेकिन आप देखो जो ये नंबर है थ्री, ये थ्री में भी आता है और ये नंबर जो है ये फाइव में भी आता है, यानी कि ये नंबर थ्री से भी डिवाइड हो सकता है, फाइव से भी डिवाइड हो सकता है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। तो ये इसमें बोला गया है if the number is multiple of both three and five only count once. तो यानी कि अब ये जो थर्टी है थ्री से भी डिवाइड हो गया, फाइव से भी, यानी कि दोनों के का मल्टीपल है, तो ये एक बार काउंट करना है आपको, दो बार काउंट नहीं करना है, राइट। इफ द नंबर है। तो अब इसको हम कैसे बनाएंगे, तो एक छोटा सा हम वो कर लें, मतलब जस्ट मैं एक रिवीजन कर देता हूँ। आप कोई सा भी नंबर डाल रहे हो, जैसे आपने यहाँ पर लिया टेन, तो डेफिनेटली मुझे एक लूप की ज़रूरत पड़ेगी। I need a loop. जो लूप कहाँ से चलेगा, जीरो से लेके नाइन तक, ठीक है। उसको उस पट और उसके बीच में जो रेंज पर जीरो से लेके नाइन तक में जो नंबर आएंगे मेरे पास, वो थ्री आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा, नाइन आएगा, depend on the input number. उसको थ्री से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इसको और ले लेते हैं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड कर देंगे उस नंबर को, सपोज टेन है या कोई भी है, या थ्री फाइव से डिवाइड कर देंगे जो भी नंबर है। तो इसमें जो थ्री थ्री था नाइन, ये वन आया, और यहाँ पर कर देंगे फाइव टू जा टेन, ये मेरे पास जीरो आया। देखो ये मैं क्यों समझा रहा हूँ आपको कि कोई भी नंबर किसी नंबर से डिवाइड हो जाता है जब उसका रिमाइंडर किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। तो मुझे थ्री और फाइव से, थ्री से फाइव से उन नंबर को डिवाइड करते हुए चलना है। अगर मॉडल है जीरो है तो डेफिनेटली उसका मल्टीपल है। ये इसका solution है। और उन उनका मुझे क्या रिटर्न करना है, the sum of all the multiples. तो डेफिनेटली मुझे क्या करना होगा, उनको स्टोर करके कहीं रखना होगा। ओके, तो आई थिंक मैंने आपको प्रॉब्लम और साथ में मुझे उसका solution कैसे निकालना है ये मैंने आपको समझा दिया। तो अब कोई भी एडिटर आप अपनी चॉइस का रख सकते हो, जहाँ पर JS रन हो सके वो आपको लेना है। तो ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि आपका नंबर n इक्वल टू टेन है। Solution वन की बात करते हैं, राइट, टेन। अभी मैंने बात करी थी कि मुझे एक लूप की ज़रूरत पड़ेगी, यहाँ पर एक लूप लगाना होगा फॉर, और एक वैल्यू मुझे चाहिए होगी सम इक्वल टू जीरो। ये क्यों लेनी पड़ेगी अभी बात करते हैं। Where I equal to zero और आई स्मॉलर देन एक कम तक।
देखो ये मैंने क्यों किया है I smaller than equal to ten, यानी कि हमें पहले ही क्वेश्चन में बोल दिया गया है बिलो टेन, बिलो टेन चलना है, और जो नंबर शुरू होते हैं जीरो से होते हैं natural numbers, right, and then I plus plus, ठीक है। एंड आई होप कि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि जो इस वीडियो को देख रहा है उनका बेसिक्स तो कंप्लीट हो प्रोग्रामिंग का, अदरवाइज़ ये प्रोग्रामिंग चैलेंजेस का यानी कि इसका कोई फ़ायदा नहीं हो पाएगा आपको। ये मानते हुए मैं इस चीज़ को सॉल्व करते हुए चल रहा हूँ, राइट। अब दो बातें हैं, हमने बोला कि या तो वो मल्टीपल हो किसका थ्री का या उसका फाइव का, तो इफ आई, आई कौन है, हम इन नंबर की बात कर रहे हैं, ये आई जीरो से लेके कहाँ तक जाएगा, नाइन तक जाएगा, तो if I modulus by three बराबर बराबर जीरो, एक या तो थ्री से होगा और किससे होगा, आई मॉडुलस बाय फाइव बराबर बराबर जीरो, राइट। अब देखो ये मैंने और क्यों लगाया, इसका क्या फ़ायदा मिलेगा। अगर ये नंबर फिफ्टी है मान के चलो, और मेरे पास दो चीज़ें आती हैं, मेरे पास एक नंबर आई की वैल्यू कितनी होती है थर्टी, तो जो इसका मल्टीपल से वो थ्री भी है फाइव भी है। अब और का मतलब क्या होता है, अगर ये पर्टिकुलर नंबर थ्री से डिवाइड हो गया, कंडीशन ट्रू हो गई, तो ये मुझे बताओ राइट हैंड साइड पर जाएगा नहीं जाएगा, क्योंकि और का मतलब होता है अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो एंट्री कर जाए। तो इससे मुझे क्या फ़ायदा मिलेगा, वो ये फ़ायदा मिलेगा कि if the number is multiple of both three and five only count once. इसका मतलब अगर वो एक ही बार में कट गया थ्री से तो मुझे आगे जाने की जरूरत नहीं है और वो एक ही बार काउंट होगा, दो बार काउंट नहीं होगा। लेकिन अगर आपने इसको ये कर दिया तो कंडीशन ये हो गई कि भाई वो थ्री से भी होना चाहिए और फाइव से भी होना चाहिए, दोनों से वो डिवाइड होना चाहिए। तो इसका मतलब वो इसको भी चेक करेगा और देन फिर इसको भी चेक करेगा, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ पर सिर्फ और लेके चल रहा हूँ, एक ही बार काउंट होगा इसलिए मैंने और लगाया यहाँ पर, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो सम नाम के वेरिएबल में sum equal to sum plus I कर दो, और इसका शॉर्ट हैंड क्या होता है ये डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए, सम, ठीक है। तो ये शॉर्ट हैंड होता है, अगर नहीं पता है तो मैं लिख देता हूँ शॉर्ट हैंड ऑफ अबव, ठीक। तो ये टेन तक चल गया, मैंने मॉडल्स करा दिया, इनका सम भी कर दिया, और इसको हम क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे। अच्छा, एक फंक्शन बनाना है तो आप यहाँ पर एक चीज़ लिख सकते हो, फंक्शन गेट, कुछ भी एक, कोई भी एक मैसेज आप दे सकते हो, गेट नंबर।
यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ पर बंद कर ठीक है, एक नंबर पास करना है तो मैं इसको एन ही ले लेता हूँ, ज़्यादा बेटर होगा क्योंकि एन तक चलेगा जो भी आप लेके चल। और इसको यहाँ से हटा देता हूँ। स्टार्ट हुआ, इसको बंद कर देते हैं, ये यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ बंद हो गया। और कॉल कैसे करते हैं आपको बताइए, दिस वन दिस वन, और जो एन की वैल्यू, सॉरी एन की वैल्यू है एन इक्वल टू एन, वो यहाँ पास कर देते हैं। ठीक है, तो गेट नंबर में एन गया, एन यहाँ पर जाएगा और देन ये लूप चल रहा है और इसके बाद हम रिटर्न करवा देते हैं सम को। और एक चीज़ और, इन्होंने पहले में क्या बोला है कि अगर if the number is negative return zero, तो अगर यहाँ पर हम पहले एक डिसीजन ले लेते हैं, if n smaller m smaller than zero है तो लॉजिक के अकॉर्डिंग क्या है, उसी टाइम उसको रिटर्न क्या करवा दो, जीरो रिटर्न करवा दो, और ये हो गया सिंपल। यहाँ पर हमने ये कंडीशन भी कर दी, यहाँ पर सम भी रिटर्न करवा दिया, और जो रिटर्न होगा उसको आप यहाँ पर कहीं पर भी रिजल्ट में ले सकते हो और कंसोल डॉट लॉग रिजल्ट। ठीक है, अब इसका SOLUTION देखें तो बड़ा कर देते हैं, नोड और पी वन डॉट जे एस और एंटर करते हैं। देखो ट्वेंटी थ्री आपके पास रिजल्ट आ गया। अब गाइस बताओ कोई प्रॉब्लम आपको लगती है? सिंपल SOLUTION है जो हमारे पास है, मतलब अगर एक प्रोग्रामिंग की अगर हम बात करें, हमने इसको लूप यूज़ किया, लेकिन देखो अब यहाँ पर कहने का मतलब है क्या ये रियली में JavaScript के अंदर जो हमारे पास फंक्शंस हैं, जो उसके अंदर इनबिल्ट मॉड्यूल्स हैं, फंक्शंस हैं, ऑपरेटर्स हैं, राइट, मेथड्स हैं, उनका क्या हमने रियली में यहाँ पर यूज़ किया जिसके अकॉर्डिंग सॉल्व किया। लूप के लिए हमने ये स्पेशली टिपिकली जैसे सी लैंग्वेज में लगाते हैं, हमने एक लूप लगाया, then sum equal to sum, इनका कोई और वे है जिसके थ्रू हम, अ, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो दिस इज SOLUTION वन जो मेरी वेबसाइट पर यहाँ पर मिल जाएगा, ये जो मैंने लगा दिया है सेम। अब मैं इसी को आपको SOLUTION टू से सॉल्व करके दिखाऊँ। ओके, तो पहला SOLUTION कंप्लीट, सेकंड SOLUTION पर बात करते हैं। मैं इसी के नीचे को कमेंट कर देता हूँ और यहाँ पर SOLUTION सेकंड की बात करते हैं, सेकंड। ठीक है, देखो मेन एम क्या है, अ, इस पूरे को बनाने का, अ, चैलेंज सीरीज को, सो दैट कि आपको एक ही, अ, प्रॉब्लम के डिफरेंट SOLUTION निकल सके और इंट्रोड्यूस कर सकूँ मैं JavaScript की डेप्थ को। तो जैसे SOLUTION टू पे जो मैं JavaScript का मेन क्या, अ, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं यूज़ करूँगा Arrayskeys, ठीक है, मैं इंट्रोड्यूस करूँगा Filter, Filter भी इसके अंदर आएगा, एंड then यहाँ पर आएगा Reduce। आप लोगों में बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, लेकिन आप खुद सोचो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जब आप इनका यूज़ करोगे तो ये ज़्यादा आपको समझ में आएंगे इन तीनों का यूज़ करने के बाद। तो इसका भी यूज़ कैसे होगा और कैसे करूँगा मैं, अब इसको कॉल ना करके चलो एक फंक्शन और बना लेते हैं। को कॉल कर या एक काम करता हूँ, नया ही बना लेता हूँ, बेटर रहेगा। फंक्शन, और इसको मैं ना एक्चुअली मैं ऐसे लिख दूँ तो ज़्यादा सही रहेगा, solution टू। आप नंबर पास करोगे, ठीक है। अब देखो कैसे नंबर क्या हो सकता है, मैं ये बात हमारी पहली हो चुकी है टेन। तो JavaScript के अंदर ऐसा कोई तरीका है, क्योंकि यहाँ पर तो मैंने ये लूप लगाया था यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले और लूप लगा के ही तो मुझे उसकी एक रेंज मिलती है कि जीरो से लेके नाइन स्मॉलर देन एन तक। JavaScript के अंदर ऐसा है कि जो इस नंबर के ऊपर, इस नंबर को एरे में कन्वर्ट कर दे, एक रेंज भी बना दे, राइट। एंड then उसके ऊपर ये Filter भी अप्लाई कर दें, क्योंकि डेफिनेटली ये Filter ही है। कंडीशंस जो होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, Filter ही बोलते हैं। और यहाँ पर एक लूप भी लग जाए जीरो से लेकर नाइन तक का, और then और वो Arrays में भी कन्वर्ट हो जाए, और उसके ऊपर ये sum equal to sum plus one का फॉर्मूला भी लग जाए अगर ये कंडीशन ट्रू होती है। तो सबसे पहले वन बाई वन हम solution लेके चलते हैं। पहले मैं एक छोटे लेवल पर आपको दिखा दूं इसका मतलब, वेयर नंबर्स कर दूं तो ज़्यादा सही होगा। Array डॉट ईज एक फंक्शन होता है, और यहाँ पर हम पास करते हैं एरे के अंदर एन, एंड then यहाँ से इसको हटा देता हूँ। पहले सिर्फ इतना मैं आपको प्रिंट करवा के दिखाता हूँ एक्चुअली होगा क्या, ताकि चीज़ समझ में आ सके। कंसोल डॉट लॉग नंबर्स, ठीक है। अगर मैं इसको अब कॉल करता हूँ solution टू को, सिंपल इतना, और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको भी, और मैं अपना ना एडिटर भी बदल देता हूँ और लेते हैं node p one dot J S. तो अगर आप ध्यान से देखो ये क्या प्रिंट हुआ है, एक्चुअली इसमें ले लेता हूँ bash node p one dot. तो आप देख रहे हो यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है, यहाँ पर जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हुआ है।
अब डेफिनेटली उसने क्या किया, जितने भी नंबर थे उसको एरे में लगाया और उनकी एक कीज़ बना दी zero one two three four five six, right. अब यहाँ पर आप याद रखो कि जो ये वाला जो solution होता है, जो हम ये ब्रैकेट लगाते हैं, ये वाला आपने ध्यान में रखा होगा, इसका मैं मतलब समझा रहा हूँ कि कोई चीज़ का आप क्या एरे बना रहे हो और उस एरे की कॉपी कर रहे हो। तो अगर मैं इसको यहाँ से स्टार्ट करूँ एक एरे और तीन ऑपरेटर का मतलब अगर आपको ध्यान में होगा स्प्रेड ऑपरेटर यूज़ करना हो, इससे पहले मैंने स्प्रेड ऑपरेटर लगा दिया और इस ब्रैकेट को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया, तो होगा क्या, ये जितने भी एरे बने जीरो से लेके एन तक, मतलब इसने की बनाई जीरो से लेके एन तक, मतलब आप समझ लो ऑटोमेटिकली एक लूप लग गया, एक लूप लगा दिया और उसको स्प्रेड ऑपरेटर से मैंने कॉपी कर दिया नंबर्स के अंदर। तो अब यहाँ पर क्या होगा, नंबर्स अपने आप में एक एरे बन जाएगा। अब इसको रन करके देखें, इसको सेव कर देते हैं नोट, और definitely it's very very important if you are talking about JavaScript. हम सिंपल नहीं ले रहे हैं जो सिंपल तरीका हम अप्लाई कर रहे थे, क्योंकि आपको किसकी पावर यूज करनी है, JavaScript की, ठीक है। अब मैं इसको रन करके दिखाऊं तो दिस इज नंबर्स, यहाँ पर क्या आया है आपका, अच्छा एन तो मैंने डाला नहीं, सॉरी एन को कॉल नहीं किया मैंने यहाँ पर, ये गलती हो गई, एन डाल दें। ये देखो zero one two three four five six seven eight nine and this one. मेरे ख्याल से ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर मैंने रिपीट भी कर दिया कि what is the use of array dot keys, array में वो नंबर पास करो, वो उसमें लूप अपने आप लगा देगा, और उसको पहले कॉपी करके स्प्रेड ऑपरेटर की हेल्प से किसी नंबर में डालो तो नंबर इज अ एरे, ये आपका एरे बन गया। ओके, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। तो अब क्या इन में से आप ये filter नहीं कर सकते हो जो आपने इफ लगा रखे हैं यहाँ पर, इनको filter कैसे करोगे? वेरी ईजी, ये भी एक पावर है JavaScript के अंदर, और यही एक्चुअली मैं आपको सिखाना चाहता हूँ इस वाले ट्यूटोरियल में। वेयर आफ्टर filter में कर देता हूँ, आफ्टर filter जो नंबर्स आए थे उन पर filter लगाओ, ठीक है, ये इसका सिंटैक्स होता है। और then suppose N U M और एरो ऑपरेटर यहाँ पर जाके पहले मैं सिंबल बता दूँ सिंटैक्स, इसका मतलब होगा कि वन बाई वन filter का मतलब हो गया एक लूप अपने आप लगा देना, वन बाई वन ट्रैवल करना, पहला नंबर मिला जीरो, फिर देन वन टू थ्री, और कंडीशन क्या चेक कराई, if num modulus by three बराबर बराबर जीरो और नम मॉडुलस बाय फाइव बराबर बराबर जीरो। तो आप सोचो कि इतनी सारी चीज़ें आप एक लूप लगा रहे थे, देन इसके ऊपर इफ लगा रहे थे, इसने एक ही लाइन पर इसको filter करके दे दिया, यानी कि इसके ऊपर ये आइटरेट करेगा, देन उसके ऊपर filter लगाएगा, चेक करेगा थ्री है या वो फाइव से मॉडुलस हो जाता है तो उन नंबर्स को रिटर्न कर देगा। अब मैं आफ्टर filter को रन करके दिखा देता हूँ। देखो मैं ब्रेक करके इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको एक्चुअली चीज़ें भी प्रॉपर समझ में आ सकें। अब रन कराएं, ये देखो three five six nine zero की कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि प्लस होगा रिजल्ट वही आना है थ्री फाइव सिक्स नाइन आप अवॉइड भी कर सकते हो। तो यही काम जो हम यहाँ पर कर रहे थे आपका इसके थ्रू और देन सम कर रहे थे, वही काम हमने यहाँ पर किसके थ्रू किया, नंबर्स के ऊपर। अब इन नंबर का जीरो को थ्री में प्लस करेंगे थ्री, जो आंसर आएगा उसको फाइव में, यानी कि पहली वाली वैल्यू को नेक्स्ट वाली वैल्यू का यूज़ करने के लिए हम यूज़ करते हैं JavaScript के अंदर। तो बंद कर देते हैं, तो बड़ा कर देते हैं। देन कैसे, अब again very important, where result after filter dot, this is called reduce, जो मैं आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ। ये एक्चुअली में ये Reduce इसी तरीके से काम करता है जिस तरीके से आपका ये वाला कॉन्सेप्ट है। आई होप कि आपको इसका इंटरनल लॉजिक, मेमोरी मैपिंग पता होगी, sum equal to sum plus one, यानी कि पहले के नंबर पर बाद के नंबर को प्लस कर देना। सेम काम ये करेगा, बस आपको ये बताना पड़ेगा कोई भी दो variable, previous number and current number, comma, या मैं इसको ऐसे ही लिख देता हूँ, प्रीवियस कॉमा करंट। हाँ मैं गाइज ये बता दूँ, इन वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है, आप यहाँ पर एक्स कॉमा वाई भी दे सकते हो और प्रीवियस हो, मैं तो सिर्फ इजीनेस के लिए दिखा दिया एरो, और इन दोनों का सम प्रीवियस प्लस करंट का आपको सम रिटर्न करवा देना है। ठीक है, अब मैं इस रिजल्ट को अगर प्रिंट करवाता हूँ तो definitely you will be surprise कि कैसे हमने इस रिजल्ट को ऐसे निकाल दिया। एंड अब रन कराता हूँ, आंसर इज 23, राइट गाइस। तो आई थिंक डेफिनेटली आपको ये बात समझ में आई होगी। और देखो इस चैलेंज सीरीज का मतलब है मैं डेफिनेटली चैलेंज को सॉल्व करूंगा, लेकिन बहुत ही हम बेसिक्स में इनमें जा नहीं पाएंगे। अगर आपको तब भी कोई प्रॉब्लम लगती है Filter, Reduce, एरे, तो डेफिनेटली आप कमेंट करिए, अपने तरीके से मुझे बताइए, मैं इसको हर वीडियो पर सेपरेटली भी इसके ऊपर वीडियो बना सकता हूँ और उसको डेप्थ में डिस्क्राइब कर सकते हैं बिल्कुल बेसिक से, इफ़ यू वांट, अगर आप कमेंट करोगे तभी। तो solution टू भी आपको समझ में आ गया किस किस का यूज़ किया मैंने, Arrays.keys, filter and reduce. Reduce उसी तरीके से काम करेगा जैसे मैंने आपको बताया, sum equal to sum plus का जो मतलब होता है। ओके, तो solution टू भी कंप्लीट। अब solution थ्री में कुछ नहीं है, देखो ये solution टू में मैंने वही बताया था, यहाँ पर बस मैं आपको solution थ्री का मतलब समझा दूं क्या कहना चाह रहा हूँ। This is called JavaScript method chaining concept. Chaining इसका मतलब देखो क्या हुआ, आप एक एक करके कर रहे हो ना, पहले इसका रिजल्ट यहाँ पे लेके आए, फिर एक वेरिएबल बनाया, फिर इसका रिजल्ट, तीन लाइन यूज करें, क्या इनको एक ही लाइन में नहीं कर सकते हो? तो मैं यहीं पर कमेंट कर दे रहा हूँ ताकि मैं, ये एक्चुअली में solution थ्री ही है, ध्यान में रखना, ये एक्चुअली में solution थ्री ही है, लेकिन मैं अलग ना बना के एक ही लाइन पे लिख दे रहा हूँ। वेयर रिजल्ट इक्वल टू, पहले इसको उठाया था हमने तो आपको याद होगा, तो इसको ले लेते हैं। इसी में डॉट लगाओ, चैनिंग, दिस इज, जब हम डॉट लगा के आगे कॉल करते हैं जैसे चैनिंग, इसका जो रिजल्ट आया याद रखना डॉट से पहले जो रिजल्ट आता है वो डॉट के बाद अप्लाई होता है, और उसके ऊपर आपने Filter लगा दिया, ये आपने Filter लगा दिया, देन डॉट आखिरी में आपने Reduce लगा दिया, ये देखो एक लाइन हो गया, इसको रिटर्न करवा दिया रिजल्ट। और यहाँ पर अगर आप वेर आर इक्वल टू और कंसोल करते हो, कंसोल डॉट लॉग आर, तो क्या गाइज ये एक लाइन में नहीं हो गया? तो ये चैलेंजिंग का जो मेन कॉन्सेप्ट था coding challenge, कि किसी प्रॉब्लम को कम से कम लाइन पर उस लैंग्वेज की पावर का यूज़ करते हुए, Reduce करते हुए सॉल्व कर देना। और अब मैं इसका रिजल्ट देखता हूँ और अगर मैं रन करता हूँ तो आंसर इज 23, राइट। अब इस एन की जगह पर आप कुछ भी डाल सकते हो, ये आप खुद चेक कर लेना कि उनका जो मल्टीपल होगा उन्हीं का सम आपके पास रिटर्न होना चाहिए, और अगर उसके दो मल्टीपल भी होते हैं टेन फाइव, वो एक ही बार काउंट होगा। ये चेक करना है आपका काम होगा। तो गाइस डेफिनेटली आपने इंजॉय किया होगा और डेफिनेटली आपको ये समझ में भी आया होगा कि JavaScript के अंदर कैसी कौन-कौन सी पावर है, कौन-कौन से फंक्शन जिनका यूज़ करके हम कर सकते हैं। आपका अगर कोई और वे हो डेफिनेटली कमेंट करिए, कमेंट में लिखिए, हम उस पर भी डिस्कस करेंगे, राइट। लेकिन कमेंट में पक्का बताइएगा कि आप इंजॉय कर रहे हो।